सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप किसी भी एप्लीकेशन को अगर यूज़ कर रहे होते हैं तो आपको एक Error आ जाता है ऑल apps keep stopping. आपको ऑल apps keep stopping का कुछ इस तरह से Error देखने को मिलेगा, जैसे यहाँ पर इंस्टाग्राम keeps stopping, अगर आप इंस्टाग्राम चला रहे हैं तो इंस्टाग्राम keeps stopping आ जाता है। बट यहाँ पर जो है आपके मोबाइल में ऑल apps keep stopping आ रहा है बार बार जब भी आप यूज़ कर रहे हैं किसी भी एप्लीकेशन को, अपने मोबाइल को यूज़ कर रहे हैं। तो ऐसे में आज आपको क्या करना है आज डिटेल में बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए जान लेते हैं हमें क्या करना है इस Error को दूर करने के लिए। सबसे पहला काम है आपको जो है अपने सेटिंग में आना है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करिएगा गाइस। सेटिंग्स में आने के बाद स्क्रॉल करना है, यहाँ पर ऐप्स देखने को मिल रहा है, इस पर आइए। देन उसके बाद यहाँ पर मैनेज ऐप्स देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। मैनेज ऐप्स के बाद यहाँ पर सर्च बार है, सर्च बार में आपको सर्च करना होगा गूगल प्ले सर्विस, इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद नीचे आपको देखने को मिल रहा है क्लियर डेटा, क्लियर डेटा पर क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज स्पेस, मैनेज स्पेस पर क्लिक करिए और यहाँ पर क्लियर ऑल डेटा देखने को मिल रहा है और इसको ओके कर दीजिए। यहाँ पर क्लियर ऑल डेटा करने के बाद आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं होती है तो आपको उसके बाद क्या करना है, सेटिंग्स होगी आपके मोबाइल में, ये देख सकते हैं ये सेटिंग्स है, सेटिंग्स पर लॉन्ग प्रेस करिए। उसके बाद यहाँ पर ऐप इन्फो देखने को मिलेगा, ऐप इन्फो पर आइए। अब डायरेक्टली आप यहाँ पर आ जाएंगे। उसके बाद स्टोरेज पर क्लिक करिएगा। स्टोरेज पर क्लिक करने के बाद नीचे क्लियर डेटा है, इस क्लियर डेटा पर क्लिक कर दीजिएगा। क्लियर डेटा पर क्लिक करने के बाद आपको क्लियर ऑल डेटा करना होगा। देन आप जैसे ही क्लियर ऑल डेटा करोगे, आप देखेंगे जो आपकी प्रॉब्लम है ये क्लियर ऑल डेटा करने से चली जाएगी। फिर से आपको all keeps all apps keep stopping का Error देखने को नहीं मिलेगा। अब ये करने के बाद भी प्रॉब्लम एज इट इज़ बनी हुई है, तो ये काम और आप कर सकते हैं। प्ले स्टोर पर आइएगा, प्रोफाइल पर क्लिक करिएगा, उसके बाद मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस इस पर क्लिक करिएगा। यहाँ पर आपको अपडेट अवेलेबल दिख रहा है, इस पर क्लिक करिएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कितनी एप्लीकेशंस के आपको अपडेट्स आए हैं। जितनी भी एप्लीकेशंस के अपडेट आपको आ रखे हैं, ऑल अपडेट ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही अपडेट ऑल पर आप क्लिक करेंगे, आप देखेंगे आपकी जितनी भी एप्लीकेशंस होंगी वो अपडेट होना स्टार्ट हो जाएंगी। आप यहाँ से जो है इसको अपडेट कर लीजिएगा, तो बैक आ जाइएगा। जैसे ही आपकी अपडेट होएंगी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। देन उसके बाद फाइनली आपको एक काम करना होगा, अपने मोबाइल को आपको रीबूट कर लेना होगा। मोबाइल्स के अंदर अलग-अलग तरीके से रिबूट्स आप कर सकते हैं। अपना पावर बटन दबाइएगा या फिर पावर बटन के साथ साथ आप जो है अपने मोबाइल को up button, volume up button एक साथ दबा सकते हैं। मोबाइल को ऑफ करने के बाद एक साथ जैसे ही आप दोनों बटन दबाएंगे रिबूट आप कर पाएंगे। अलग अलग कंपनी के मोबाइल्स के अंदर अलग अलग रिबूट का सिस्टम होता है, वो आप यूट्यूब पर वीडियो से देख सकते हैं। सो गाइस ये कुछ सिस्टम्स थे, या फिर अपने मोबाइल को एक बार ऑन ऑफ भी आप कर सकते हैं तो भी ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व मिलेगी आपको। ये तीन से चार जो ट्रिक्स थी मैंने बताई हैं, इनको अप्लाई कर लीजिएगा, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। सो बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you.